नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं चाइना के नए railway bridge के बारे में, और ये नया railway bridge चाइना ने Tibet में बनाया है। किस तरीके से ये चाइना की रणनीति को विद रिस्पेक्ट टू भारत और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देगा, हम उस चीज़ को यहाँ पे समझेंगे। प्रिसाइजली हम इस ब्रिज की लोकेशन को आपके साथ क्लियर करेंगे। सो आइए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। StudyIQ की ऐप लॉन्च हो चुकी है। UPSC IAS की परीक्षा के लिए स्मार्ट कोर्स इस ऐप के ऊपर उपलब्ध करवाया गया है, जिसके थ्रू आप घर बैठकर Prelims और Mains दोनों की तैयारी कर सकते हैं। All right, so as you can see, new railway bridge in Tibet brings China's strategic transport closer to India. ये न्यूज़ कवर की गई है defence world dot net. News थोड़ी पुरानी है लेकिन हम इसको आज कवर कर रहे हैं। यहां पर देखेंगे इस ब्रिज के बारे में। China has completed the construction of of last of 120 bridges. कुल मिला के चाइना ने यहां पर Tibet के ऑटोनॉमस रीजन में लगभग 120 ब्रिजेस को प्लान किया था। और जो ये Tibet का ऑटोनॉमस रीजन है, आपको मालूम होगा Tibet का जो रीजन है वो एक प्लेटू रीजन है। यहाँ पर कंस्ट्रक्शन करनी काफ़ी मुश्किल है बिकॉज यहाँ की जो टेरेन है वो काफ़ी ज़्यादा अनइवन है और कंस्ट्रक्शन करनी requires a lot of engineering skills. यहाँ पर ल्हासा जो कि Tibet की कैपिटल है, यहाँ से लेकर निंगची इसके बीच 435 किलोमीटर का जो रास्ता है, इसके ऊपर जो रेलवे प्रोजेक्ट बनाया जा रहा था, इसको पूरा करने के लिए लगभग 120 ब्रिजेस का यहाँ पे प्रोजेक्ट था, जिसको कि चाइना ने अब ख़त्म कर दिया है। आखिरी ब्रिज यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, जिसके थ्रू ल्हासा और निंगची के बीच अब ये रेलवे लाइन प्रॉपरली कनेक्ट हो जाएगी। You will very easily be able to understand this. एक और मैप मैं आपको दिखाना चाहूंगा, बट बिफोर दैट हम ब्रिज के बारे में थोड़ी स्पेसिफिकेशंस जान लेते हैं। ये जो ब्रिज जो रिसेंटली बनाया गया है ये 525 मीटर के आसपास का ब्रिज है और ये यारलंग सांगपो रिवर के ऊपर बनाया गया है। सांगपो नदी वही है जो कि भारत में आती है ब्रह्मपुत्रा के नाम से, और सांगपो इसका नाम Tibet में है। सांगपो नदी का ही एक हिस्सा है जिसका नाम है यारलंग, तो कलेक्टिवली इसको यारलंग सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। ये जो ब्रिज है ये Tibet के गाइट्सा काउंटी में है और इसका एल्टीट्यूड 3350 मीटर का है। कुछ और जानकारी इसके बारे में, it is said to be the world's highest concrete filled steel tube arch railway bridge. Its main span is 430 metres. और सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इस ब्रिज को यूज़ किया जाएगा for civilian and military usage, दोनों के लिए ये ब्रिज यहाँ पे यूज़ किया जाएगा। अब हम बात करते हैं कुछ और बेसिक्स की। यारलंग सांगपो रिवर, तो जैसा कि मैंने आपको बताया, Yarlung Tsangpo also called Yarlung Zangbo, it is the longest river of Tibet autonomous region of China.
ये ब्रह्मपुत्रा रिवर की ही अपर स्ट्रीम है जिसको कि हम सांगपो बोलते हैं, और सांगपो की अपर स्ट्रीम है जिसको कि हम यारलंग बोलते हैं। तो आंगसी ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती हुई नदी वेस्टर्न Tibet में south east of Mount Kailash और लेक मानसरोवर के नीचे बहती हुई ये नदी आके आती है and downstream from Arunachal Pradesh the river becomes far wider and is called the Siang. जब ये India में एंटर करती है, आसाम के बाद हम इसको बोलते हैं Brahmaputra. So starting from Yarlung, उसके बाद सांगपो, उसके बाद सियांग एंड फाइनली आसाम के बाद ब्रह्मपुत्रा इसको कहा जाता है। ये देख सकते हैं आप इस नदी का पूरा का पूरा रूट यहाँ पे दिखाया गया है। ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है जहाँ से स्टार्ट होती है, तो यहाँ पे Yarlung, then we are calling it Tsangpo, और ये रही अरुणाचल प्रदेश की बाउंड्री, राइट। यहाँ से ये एंटर करती है, इस पार्ट में ये बिल्कुल जिस डिस्ट्रिक्ट में एंटर करती है वहाँ पे सियांग कहा जाता है। फिर इसके बाद जब ये आसाम एंटर कर जाती है तो इसको ब्रह्मपुत्रा का नाम दिया जाता है। क्लियर है यहाँ तक? अब coming back to the Lhasa Nyingchi link, the reason why Lhasa Nyingchi link is important, देखिए ध्यान से, जो लिहासा है वो ये रहा Lhasa, right, this is very close to Sikkim, Sikkim के काफी नजदीक है ये, लेकिन निंगची और भी ज्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है because Nyingchi, in fact Nyingchi का जो पार्ट है उसका कुछ पार्ट भारत के हिस्से में भी आता है। तो निंगची जो कि अरुणाचल प्रदेश का पार्ट है, अगर हम निंगची के पार्ट को देखें, this Nyingchi part is very very close to the boundary of Arunachal Pradesh, ये इतना नज़दीक है। अब लिहासा और निंगची के बीच में ऑलरेडी एक और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सप्रेस वे बनाया गया था बाय चाइना 2018 में। China has also built a network of highways across the Tibet autonomous region with various links to Nyingchi. 2018 में इस लिंक को ओपन किया गया था जो कि 409 किलोमीटर लंबा था, जिसमें लगभग 6 बिलियन डॉलर चाइना ने स्पेंड किए थे। और ये जो एक्सप्रेस वे था ये माना जा रहा था कि ये मिलिट्री के टाइम ट्रैवल को 8 घंटे से कम करके 5 घंटे तक कर देगा at a speed limit of 80 kilometres per hour. ये न्यूज़ है इकोनॉमिक टाइम्स की, you can even refer this over here. ये उस पर्टिकुलर हाईवे का दृश्य है, आप देख सकते हैं यहाँ की जो टेरेन है कितनी अनइवन है एंड कितने माउंटेन्स यहाँ पे छोटे-छोटे माउंटेन्स भी हैं और कई सारी नदियाँ भी यहाँ पर बहती हैं। So construction of this is again another engineering marvel जो कि चाइना ने यहाँ पर अचीव किया। ये और बेहतर आप देख सकते हैं लिहासा और निंगची का जो लिंक है। So this is how close Nyingchi is to Indian border, और लिहासा के सबसे नज़दीक ये वाला पार्ट है जिसके बारे में हम अभी और बात करेंगे। कमिंग बैक, अगर हम देखें तो बेसिकली चाइना ये कर क्यों रहा है। लिहासा निंगची का जो रेल रोड है ये असल में 435 किलोमीटर का जो रेल रोड प्रोजेक्ट बनाया गया है, ये आगे जाके चाइना का प्लान है कि इसको, इस पार्ट को, this is Lhasa, this is Nyingchi, इस पार्ट को हम कनेक्ट करने वाले हैं यहां पर। ये वाला अगर आप प्रोविंस देखेंगे, चाइना का ये वाला प्रोविंस है जिसको कि कहा जाता है सिचुआन प्रोविंस।
सिचुआन प्रोविंस के साथ बेसिकली ये इंटेंशन है कि इस लिहासा, निंगची और सिचुआन तक इसको कनेक्ट किया जाएगा। तो अभी तक चाइना का जो कनेक्शन है विद Tibet, वो बेसिकली ये काले रंग वाली लाइन आप देख पा रहे हैं, ये कनेक्शन है जो कि Tibet के साथ है लिहासा से लेकर गोलमुद तक। लेकिन चाइना एक और कनेक्शन बनाना चाहता है विद Tibet, और वो कनेक्शन यहाँ से आता है लिहासा, निंगची और आगे जाके सिचुआन तक। लेकिन इसी कनेक्शन की एक पीछे लाइन भी जाती है जो कि आती है शिगाटसी तक। अब Shigatse, this comes very very close to the India border. अब देखिए यही लिहासा यहाँ से वापस आए शिगाटसी तक, ये एक और नज़दीक आ गया India बॉर्डर के, और यही आगे रोड जा रही है और रेल प्रोजेक्ट जा रहा है निंगची तक, ये आगे और आ गया अरुणाचल बॉर्डर के पास। सो ये और यही आगे कनेक्ट होगा विद सिचुआन। इस प्रोजेक्ट की आड़ में चाइना यहाँ पर कनेक्शन कर रहा है बिटवीन शिगाटसी एंड निंगची। अब I think it's very very clear how China is coming close to the Sikkim border, how China is coming close to the Arunachal Pradesh border, right. Coming to the Sichuan Tibet railway, so ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो है 1629 किलोमीटर का है और उम्मीद की जा रही है 2021 तक ये ओपन कर दिया जाएगा। If this is done, extension of rail network in Tibet up to Shigatse, close to the Indian border in Sikkim, will basically provide military a strategic capability. उनके पास जो रणनीतिक क्षमता यहाँ पर आ जाएगी उसके थ्रू वो जवानों की मूवमेंट और हथियारों की मूवमेंट बहुत आसानी से कर सकते हैं in this remote Himalayan region. That is why ये जो रेलवे लिंक अभी तैयार हुआ है ये इसके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होता है और भारत के लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है to note the developments in this particular area, right. इसके अलावा यही नहीं, चाइनीज प्रेसिडेंट जी जिनपिंग ने कुछ टाइम पहले एक लेटर लिखा था to a herding family in Lhunze county in south west China's Tibet autonomous region. उन्होंने यहाँ पे इस लेटर में कहा कि हम चाहते हैं कि आप चाइनीज टेरिटरी को सेफगार्ड करें और अपने होम टाउन्स को यहीं पर डेवलप करें। ये जो लुंजी काउंटी है, लुंजी काउंटी आप देख सकते हैं very very close to the Arunachal Pradesh border. So इसी लेटर में उन्होंने उनको thank भी कहा कि we thank you for your loyalty and contributions that they have made to safeguard the border area. यानी कि अब कुल मिला के अगर आप देखें, चाइना यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर तो बना ही रहा है और बहुत तेज़ी से बना रहा है, और ये वाला इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ऑल वेदर रोड है, यानी कि यहाँ पर इनकी मिलिट्री की मूवमेंट कभी भी हो सकती है। एंड सेकेंडली, यहाँ पर पॉवर्टी एलिवेशन के नाम में चाइना अपने ही हर्डर्स को, तिब्बतियन हर्डर्स को एनकरेज कर रहा है to settle in the remote areas near the Indo China border. Basically इस स्ट्रैटेजी के अंतर्गत through these artificially created human settlements and military might, China wants to legitimise its claims on Arunachal Pradesh. So this is also a signal for us कि अरुणाचल प्रदेश के नज़दीक भी चाइना किस तरीके से आ रहा है। आपको मालूम होगा अरुणाचल प्रदेश को चाइना साउथ Tibet क्लेम करता है और इंडियन टेरिटरी नहीं मानता है। So this also should be an eye opener for the Indian government, और यहाँ पे हमें देखना होगा इस इसमें आगे और क्या-क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं। सो इसी के साथ आपसे विदा लेना चाहूँगा। Thank you for listening, stay tuned and stay.